तमाब अनुबंद करें, अभी बता रेटेट पास को हुआ है, लड़का लोजे बीएट करके बाद 2016 से बैठा लेट, अब टेट पर इजाने लिए हैं, 2016, अभी क्या कहिएगा, ये भी हम ही कर रहे हैं, गलती अपनी देखिए, आप अपनी गलती को देखिए, हम ने कहा दिया है, कि 2023 न्युक्ति बर्स होगा, ये न्युक्ति बर्स होगा, आपको इस पर करना पड़ेगा, नहीं तो 2024 आपका विमुक्ति बर्स होगा, अप जे पास्ती का पारव नहीं निकाल रही है, उमर खतम होते जा रहा हैं, लाश्ट में चो आशा कहीएगा नहीं हम जो है सब करेंट यह से जोड़ेंगे करेंट यह से जोड़ेंगा तो भीन परिछा देले रिटाइड कर जाएगा लड़का पाही और मंडरेगा और यह सारी लेप टेकनिसियन जितनी भी सारी परिच्छाएं उन सारे परिच्छाओं का विज्यापन दो हजार मार्च यह तैस के मार्च तक चाहिए अगर जैदि आप ऐसा नहीं करेंगे तो एक बहुत बड़ा अंधोलन होगा जो आप उसकी कलपना भ करता है जो अभी हम कर रहे हैं यही बातों को मुद्धों को लेकर आप आए थे कि पांच लग रोजगार हम परतेक साल देंगे हम जो ऐसा 27% रिजर्वेशन देंगे 1932 का खत यान लाएंगे complete जो पेड़ चढ़ेगा उकराम सिपाही बना देंगे यह सब सारी चीजों को हमने नहीं कहा था नियुक्ति बर्सों का 2021 कोई विपेरोजगार नहीं रहेगा हमरा राज आगा तो रामराज हो जाएगा यह सब सारी बातों को आपने कहा था वही रामराज की हम लोग कलपना जो का दिखाए थे वह हम मांग रहे हैं आपको यह डिशीजन लेने का पावर है आपके बच्चे जार्खंड के बच्चे आपसे बहु सारी उमीद किया है कि इने जार्खंडी मुक्त मंत्री हैं युवा मुक्त मंत्री हैं यही हमारा जो एसो कल्यान करेंगे तो कल्यान करिए और यथा सीगरे बिग्यापन दिजिए अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले